गाइस, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक पोएम को जिसका नाम है Kubla Khan. ये poem English romantic poet S T Coleridge ने लिखी है और इस पोएम को S.T Coleridge ने तब लिखा था जब उन्होंने अफीम का नशा किया हुआ था और अफीम के नशे में उन्होंने एक सपना देखा और सपने को बीच में ही, सपने के बीच में ही उन्हें किसी ने उठा दिया, जिसकी वजह से उनका ये अधूरा सपना रह गया। और इसीलिए ये पोएम S.T Coleridge की इनकम्प्लीट पोएम है, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है। आइए समझते हैं इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को। तो Kubla Khan एक पोएम है S.T Coleridge के द्वारा लिखी हुई। हम पहले सारे के सारे एग्जाम पॉइंट्स को कवर करेंगे, उसके बाद इस पोएम Kubla Khan की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को हम लोग समझेंगे। देखिए, सबसे पहले थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं S.T Coleridge के बारे में दे, देना चाहता हूं आप लोगों को। वैसे तो मैंने आप लोगों के लिए S.T Coleridge की बायोग्राफी बना दी है, आप उसे देख सकते हैं, लेकिन फिर भी ये एक छोटी डिटेल है कि S.T Coleridge जो थे, S.T Coleridge का पूरा नाम Samuel Taylor Coleridge था और इनका जन्म 21 अक्टूबर 1772 को हुआ था। ये इनकी बर्थ ईयर है, इसे आप याद रखिएगा। अब S.T Coleridge जो जाने जाते थे वो रोमांटिक एज में अपने कंट्रीब्यूशन के लिए जाने जाते थे, जो इन्होंने लिरिकल बैलेट्स के अंदर किया था। अब लिरिकल बैलेट्स 1798 में आया हुआ एक पब्लिकेशन था, यानी कि कलेक्शन ऑफ पोएम्स था, जो विलियम वर्ड्सवर्थ ने और S.T Coleridge ने मिलकर लिखा था। इसके अंदर टोटल 23 पोएम्स थी। 23 में से जो 19 पोएम्स थी वो विलियम वर्ड्सवर्थ ने आ, इसमें कंट्रीब्यूट की थी और 4 S.T Coleridge ने की थी। ठीक है, तो 4 S.T Coleridge ने की थी, तो टोटल 23 पोएम्स हो गई। और इसके अलावा इनका एक और बायोग्राफिया लिटरेरिया वर्क है जो काफ़ी फेमस रहा है। ठीक है जी, इसके अलावा S.T Coleridge को लेक पोएट्स में से एक माना जाता है। टोटल लेक पोएट्स जो कहे जाते हैं वो 3 कहे जाते हैं, विलियम वर्ड्सवर्थ, S.T Coleridge और रॉबर्ट साउदे। ये तीनों के तीनों लेक पोएट कहे जाते हैं। तो एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है कि who is one of the lake poets. ठीक है, तो आप लोगों को S.T Coleridge का ध्यान रखना है कि विलियम वर्ड्सवर्थ, रॉबर्ट साउदे के साथ साथ S.T Coleridge भी लेक लेक पोएट्स में काउंट होते हैं। इसके अलावा Kubla Khan जो पोएम आज हम डिस्कस करने वाले हैं उसके बारे में आप थोड़ा सा जानकारी ले लीजिए। देखो, Kubla Khan जो है ये S.T Coleridge की ग्रेट पोएम्स में से, ग्रेटेस्ट पोएम्स में से एक कही जाती है और S.T Coleridge romantic एज से बिलोंग करते थे, यानी कि ये रोमांटिक पोएट थे। तो Kubla Khan एक ऐसी पोएम है जो S.T Coleridge ने लिखी थी और ये जो पोएम है ये इनकम्प्लीट पोएम है S.T Coleridge के द्वारा लिखी गई। अब आप देख लीजिए इसको इनकम्प्लीट पोएम हम क्यों कहते हैं।
देखो Kubla Khan, Kubla Khan is sometimes given the subtitle. Kubla Khan poem को कभी-कभी इसके सबटाइटल से जाना जाता है और वो सबटाइटल है a vision in a dream. A vision in a dream पहला सबटाइटल और दूसरा इसका सबटाइटल कहा जा सकता है ए फ्रैगमेंट। अब इनका मतलब जान लीजिएगा आप। देखिए विजन इन ए ड्रीम यानी कि एक सपने का एक दृश्य। विजन का मतलब होता है दृश्य, यानी कि आप एक लंबा सा सपना देखते हो, उस सपने का छोटा सा टुकड़ा, ठीक है जी, उस सपने का छोटा सा टुकड़ा, या फिर फ्रैगमेंट हम टुकड़े को ही कहते हैं, किसी चीज का एक छोटा पार्ट को हम फ्रैगमेंट कहते हैं। इसीलिए Kubla Khan को क्या कहा गया है, एक फ्रैगमेंट या फिर a vision in a dream कहा गया है। अब ऐसा कहने की बात क्या है, क्यों इसको ऐसा कहा गया? देखो कोलरिज जो हैं, कोलरिज 1797 में, ये आप लोगों को पता होगा कि ये अफीम वगैरह का नशा करते थे कोलरिज, क्योंकि इनको बहुत सारी मल्टीपल बीमारी थी, तो ये नशे में रहते थे ताकि ये अपने पेन को रिड्यूस कर सकें, ठीक है। तो इन्होंने नाइन 1797 में ओपियम लिया था, जिसके नशे में इनको नींद आ गई थी और सपना इनको दिखने लगा था। तो वो, वो सपने की ही ये स्टोरी लिखी है इन्होंने Kubla Khan. चलिए बढ़ते हैं आगे। अब इस पोएम के बारे में आप और इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लीजिए। ही लेफ्ट इट अनफिनिश्ड। अब Kubla Khan पोएम को S.T Coleridge ने अनफिनिश्ड छोड़ दिया था और उसको क्या सोचकर अनफिनिश्ड छोड़, छोड़ा था, क्योंकि उनका सपना जो था वो पूरा ही नहीं हुआ था। तो Kubla Khan पोएम को S.T Coleridge कंप्लीट नहीं कर पाए, इसी वजह से इस पोएम को उन्होंने पब्लिश नहीं कराया और इसको kept it for private reading for his friend, और उन्होंने इस पोएम को अपने फ्रेंड्स वगैरह के पढ़ने के लिए प्राइवेट रखा। लेकिन ये कब तक रखा, 1816 तक, 1816 तक रखा। उसके बाद इन्होंने इस पोएम को पढ़ने के लिए दिया था लॉर्ड बायरन को। लॉर्ड बायरन को ये पोएम अच्छी लगी और उन्होंने S.T Coleridge को सजेस्ट किया कि तुम्हें ये पोएम पब्लिश करानी चाहिए। उसके बाद 1816 में इस पोएम को पब्लिश कराया गया, ठीक है। अब इस पोएम के अंदर आपको कुल मिलाकर तीन इर्रेगुलर स्टैंजास मिलेंगे। इर्रेगुलर स्टैंजास का मतलब है कि उनकी लेंथ अलग-अलग होगी। तो आपसे स्टैंजास से लेकर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि in how many stanzas the Kubla Khan poem was divided. तो there are three stanzas of different length, अलग-अलग लेंथ के तीन स्टैंजास हैं। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन थी Kubla Khan पोएम के बारे में। और अब हम इसके टेक्स्ट को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आपके सामने टेक्स्ट में से कुछ लाइनें, मैं आपको अच्छी तरह से समझाने की कोशिश करूंगा। In Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dome decree. एक Kubla Khan नाम का क्या था, लीडर था, एक मंगोलियन लीडर था। उसने, वो कहां पर रहता था, जेनाइडू नाम की जगह पर रहता था। तो उसने अपने सैनिकों से, उसने अपने सेवकों से क्या कहा कि मुझे एक प्लेजर डोम बनवाना है। एक प्लेजर डोम का मतलब है कि उसे एक महल तैयार करवाना है जिसमें वो आनंद के साथ रह सके, जिसके आसपास अच्छी ग्रीनरी हो और बहुत ही ज़्यादा उसके अंदर ऐसी चीज़ें हों जो नेचर से जुड़ी हुई हों। तो ऐसा डिक्री का मतलब होता है बनवाने का आदेश देना। तो वो एक ऐसी गुंबददार, डोम का मतलब होता है गुंबददार इमारत जिसके ऊपर एक गुंबद बना हो, ऐसी इमारत बनवाने का आदेश देता है। Where Elfe the secret river run, और ये जो महल होगा ये एल्फ नदी के किनारे पर होगा। एल्फ नदी क्या है भाई? एल्फ एक पवित्र नदी है जो जिनाइडू नाम की जगह से होकर गुजरती है, वहां से बहती है। तो अपने सेवकों को Kubla Khan यहीं पर इसके किनारे पर ही अपना महल बनाने का आदेश देता है। Through caverns measureless to man down to a sunless sea. अब ये एल्फ नदी जो है इसके बारे में बता जा रहा, बताया जा रहा है कि ये नदी जो है ये कैवेंस से होकर गुजरती है, ठीक है, मतलब केव्स से होकर गुजरती है, बहुत सारी बड़ी बड़ी गुफाएं हैं उनसे होकर गुजरती है, और वो गुफाएं इतनी बड़ी हैं कि मेजरलेस टू मैन है, यानी कि इंसान उनकी गहराइयों को, लंबाइयों को नाप भी नहीं सकता। और उसके बाद इन गुफाओं से निकलते हुए ये एल्फ नदी down to a sunless sea आकर ये मिल जाती है किसमें, एक सनलेस सी में। अब सनलेस सी का क्या मतलब है कि सूरज की रोशनी समुद्र में कुछ गहराई तक तो जाती है लेकिन वो एंड तक नहीं पहुंच पाती, क्योंकि समुद्र की गहराई बहुत ज्यादा गहरी होती है। तो ये ऐसे समुद्र में आकर मिल जाती है जहां पर सूरज की रोशनी भी नहीं पहुंच पाती है। आगे बढ़ते हैं। अब जब Kubla Khan अपने सैनिकों को एक जगह यानी कि एक महल बनाने का आदेश देता है तो उसके आसपास की चीजें कैसी होंगी वो बताता है। तो twice five miles of fertile ground, वो कहता है कि तुम्हें ट्वाइस फाइव माइल का मतलब है कि दस माइल जमीन लेनी है, और वो जमीन कैसी होनी चाहिए, फर्टाइल। फर्टाइल का मतलब होता है वो जमीन उपजाऊ होनी चाहिए। तुम्हें दस माइल जमीन जो है मेरे महल के चारों तरफ उपजाऊ जमीन लेनी है, और उस उपजाऊ उपजाऊ जमीन को विद वॉल्स एंड टावर्स, उस उपजाऊ जमीन को दीवारों से और टावर्स से घेर लेना है। वर गर्डल्ड राउंड, अब गर्डल्ड का मतलब होता है चारों तरफ से घेर लेना। इसका मतलब है इस चारों तर, तरफ से इस जमीन को वॉल्स एंड टावर्स से घेर लेना है। And there were gardens bright with sinuous rills, और इस चारों तरफ इस जमीन में जो क्या बोना है आपको, गार्डन्स बोने हैं, मतलब महल के चारों तरफ आप लोगों को गार्डन्स देखने के लिए मिलेंगे। और सीनियस रिल्स का मतलब है छोटे छोटे पाउंड, छोटे छोटे तालाब भी देखने के लिए मिलेंगे। Where blossomed many in many an incense bearing tree, और यहाँ पर आप लोगों को कुछ ऐसे पेड़ भी देखने के लिए मिलेंगे जो ब्लोसम यानी कि उन पर कुछ फूल खिल रहे होंगे, कुछ अपने आप में ही क्या कर रहे होंगे, महक छोड़ रहे होंगे, मतलब कि वो खुशबूदार पेड़ होंगे और वो यहाँ की जमीन को, यहाँ के वातावरण को महकाते रहेंगे। And here were forest ancient as the hills, और यहाँ पर जहाँ पर ये बना हुआ है, जहाँ पर पैलेस बनेगा, जहाँ पर ये महल बनेगा, इसके आसपास एक फॉरेस्ट भी है, ठीक है, फॉरेस्ट भी हैं यहाँ पर, जंगल भी हैं, और ये जंगल इतने ही पुराने हैं जितने कि यहाँ की हिल्स हैं, जितने कि यहाँ के पर्वत हैं, माउंटेन्स हैं, इतने ही पुराने हैं। Enfolding sunny spots of greenery, और इस जंगल में नीचे की जो जगह देखोगे वो ग्रीन है, ग्रीन है मतलब कि ग्रीनरी से भरी हुई है, घास फूस आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी और उस घास फूस पर आप लोगों को सनी स्पॉट्स मिलेंगे। सनी स्पॉट्स का मतलब है सूरज की किरणें पड़ती हुई उसके ऊपर मिलेंगी। But oh that deep romantic chasm which slanted down the green hill athwart a cedarn cover. अब इन दो लाइनों का मतलब है, S.T Coleridge कहते हैं कि बट ओ, लेकिन द डीप रोमांटिक कैजम, अब देखिए ये कैजम का मतलब होता है खाई, कि ये यहाँ पर आपको इस रोमांटिक दृश्य के आसपास एक कैजम भी मिलेगी, एक खाई भी मिलेगी, विच स्लांटेड, स्लांटेड का मतलब होता है कि जो तिरछी कटी हुई होती है, मतलब खाई आपने देखी होगी कि ये एक शेप में नहीं होती, वो टेढ़ी मेढ़ी बनी हुई होती है, तो इसी तरह से आपको तिरछी खाई भी यहाँ देखने के लिए मिलेगी। Down the green hill athwart a cedarn cover, अब इस जो ये खाई है वहां पर आप लोगों को ऊपर क्या मिलेगा, ग्रीन हिल मिलेगी, यानी कि उस हिल पर, उस पहाड़ी पर घास फूस है और उसके आर पार, ऑथवार्ड का मतलब होता है उसके आर पार क्या होगी कि आप लोगों को कुछ गहराई की जमीन मिलेगी, यानी खाई टाइप की जगह मिलेगी और वहां पर सीडन कवर होंगे। सीडन कवर का मतलब है कि वहां पर सीडन के पेड़ भी आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे। A savage place as holy and enchanted as ever beneath a waning moon was haunted by woman wailing for her demon lover. अब ये प्लेस जो है, सैवेज प्लेस का मतलब है जिसके रहस्यों को, जिसकी असलियत को, जिसकी ओरिजिनलिटी को समझा ना जा सके। और ये कभी-कभी प्लेस कैसा लगता है हम लोगों को, होली लगता है, ये बहुत ही पवित्र प्लेस लगता है, और कभी-कभी ये प्लेस जादुई लगता है, मतलब इस पर कुछ अजीब चीजें आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि देखो ये एक तो एल्फ पवित्र नदी के किनारे पर बसा हुआ है, है ना, और अब यहाँ पर कुछ ऐसी चीजें देखने के लिए मिलेंगी जो रेयर देखने के लिए मिलती हैं। As ever beneath a waning moon was haunted by woman wailing for her demon lover. यहाँ पर कहा गया है कि एक औरत है, ठीक है जी, एक औरत है, वेलिंग का मतलब है रोना, वो परेशान है, रो रही है। क्यों रो रही है? क्योंकि हर डीमन लवर, डीमन का मतलब जो धोखेबाज हो, बेवफा हो, उसके अपने लवर के लिए रो रही है। और कहां पर बैठकर रो रही है? बीनीथ, बीनीथ का मतलब होता है नीचे, ए वैनिंग मून, एक घटते हुए, एक डूबते हुए मून की नीचे बैठकर रो रही है, ठीक है। तो यानी कि एक वुमेन यहां पर बैठी हुई है जो अपने धोखेबाज, अपने बेवफा लवर के लिए रो रही है। एंड फ्रॉम दिस काजम, और यहां पर एक बार फिर कहा गया है कि फ्रॉम दिस काजम, इस खाई से, विद सीजलेस टर्मोइल सीथ, सीजलेस का मतलब है कि एक निरंतर, जो बिल्कुल भी टूटे ना, यानी कि इस खाई से, इस कैजम से एक निरंतर आवाज आ रही है, एक आवाज आती जा रही है। As if this earth in fast thick pants were breathing, और इस आवाज को सुनने के बाद ऐसा लग रहा है मानो ये अर्थ जो है, ये धरती जो है, ये बहुत तेजी से, तेजी से क्या कर रही है, पेंट्स का मतलब है यहाँ पर हांफना, है ना, और हांफ कब, हांफता इंसान कब है, जब सांसें बहुत तेज तेजी लेता है। तो यानी कि ये कैजम, कैजम में ये खाई जो है, यहाँ से एक निरंतर आवाज आ रही है और उस आवाज को देखकर, सुनकर ऐसा लग रहा है कि मानो अर्थ जो है सांस ले रही है, सांस लेते हुए वो अर्थ हाँफ रही है। A mighty fountain momentarily was forced, एक बहुत ही फोर्स्ड के साथ निकलता हुआ, यानी कि बहुत फोर्स के साथ, ताकत के साथ निकलता हुआ कुछ पलों के लिए हमें एक फाउंटेन दिखाई देता है, ठीक है, फाउंटेन दिखाई देता है, एक फव्वारा दिखाई देता है। Amid whose swift half intermitted burst, अब ये फव्वारा जो निकलता हुआ दे-, देखा है, देखते हैं हम लोग, ये निरंतर नहीं चलता है, ठीक है, ये स्टार्टिंग में तो फोर्स के साथ, फोर्स के साथ, बहुत ही शिफ्ट के साथ, बहुत ही तेजी के साथ निकलता है, लेकिन हाफ इंटरमीडिएट है। हाफ इंटरमीडिएट का मतलब होता है कि ये फव्वारा लगातार नहीं चलता है, ये फव्वारा लगातार नहीं चलता है, ये बीच-बीच में रुकता रहता है। तो ये काम जो करता है फव्वारा, फव्वारा देखा होगा आप लोगों ने, लगातार चलता है ऊपर की तरफ को, लेकिन ये फव्वारा जो यहाँ पर दिखाया गया है ये ऊपर की तरफ तो फोर्स के साथ जाता है, लेकिन ये लगातार नहीं चल रहा, ये बीच में से पानी इसका टूट जाता है, ठीक है। ह्यूज फ्रेगमेंट्स, अब ये कहा गया है ना, देखो ह्यूज फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट्स का मतलब होता है टुकड़ा। अब पानी का जो ऊपर जाता है तो उसमें बहुत सारा पानी ऊपर जाता है और वो नीचे से फव्वारा बंद हो जाता है, तो वो फ्रेगमेंट्स में बदल जाता है पानी, मतलब टुकड़े में बदल जाता है। और ये टुकड़ा कैसा होता है, ह्यूज होता है, पानी की बहुत मात्रा ऊपर की तरफ होती है। Bolted like round bounding hail, अब ये कैसा होता है भाई, ये आपने हेल देखा है, ओला देखा है, ठीक है, ओले की तरह होता है। हेल का मतलब है ओला, और ओले जो होते हैं, और वोल्टेड का मतलब है गोल गोल। तो ये पानी हमें बहुत बड़ा दिखाई देता है और इतना बड़ा दिखाई देता है कि बहुत म-, बड़ी मात्रा में वहां पानी है और गोल गोल दिखाई देता है जैसे कि कोई ओला हो। और Chaffy grain beneath the thresher's flail. अब देखिए चैफी, चैफी ग्रेन का मतलब होता है कि आपने कभी फसल कटते हुए देखी होगी गेहूं की, तो उसमें क्या होता है कि कुछ बालियां, फसल की कुछ बालियां ऊपर से टूट कर गिर जाती हैं, जिसे हम वेस्ट ग्रेन भी कह सकते हैं, यूजलेस ग्रेन भी कह सकते हैं। उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है। अब उसको निकालने के लिए कुछ लोग क्या करते हैं, उसके ऊपर क्या करते हैं, डंडे से वो मारते हैं। अब जब डंडे से मारते हैं तो देखा होगा आपने, जब जब उस पर मारेंगे तो अनाज ऊपर की तरफ को उछलता है। जब अनाज के ऊपर की तरफ को उछलता है तो वो नीचे जब आता है तो एक, एक गोला, एक, एक मतलब एक बहुत सारी मात्रा में नीचे गिरता है। तो ये फाउंटेन जो है ऐसे ही निकल कर आ रहा है ऊपर से कि या तो ये हमें ह्यूज फ्रेगमेंट मिलेगी जैसे ओला गिर के आ रहा हो, या पिटते हुए अनाज, जो अनाज ऊपर से नीचे की तरफ को आता है उस तरह से ये दिखता है। And mid these dancing rocks at once and ever ever it flung up momentarily the secret river. अब यहां पर आप लोगों को और कुछ भी देखने के लिए मिलेगा। ये क्या देखने के लिए मिलेगा कि आपको डांसिंग रॉक्स मिलेंगी। अब चट्टाने जो है यहाँ पर, यहाँ की कुछ चट्टाने हिल रही हैं, उनको डांसिंग रॉक्स बोला गया है। At once and ever it flung up. अब ये फ्लंग अप का मतलब है कि किसी चीज को देखकर आप पूरी तरह से शौक हो जाना। इन चट्टानों को, जो हिलती हुई चट्टाने हैं, उनको आप देखकर क्या हो जाते हो, शौक हो जाते हो। मोमेंटली द सीक्रेट रिवर. और ये सारी की सारी चीजें आप लोगों को इस एल्फ नदी के किनारे ही देखने के लिए मिल रही हैं। अब ये ऐसी क्या चीजें हैं जिनको देखकर आप वंडर करते हो, सरप्राइज करते हो। Five miles meandering with a mosy motion, पांच मील तक तो, पांच मील तक तो ये एल्फ नदी जो है, ये एल्फ नदी जिगजैग करके चलती है। मतलब टेढ़ी मेढ़ी, आप लोगों ने देखा होगा कि कोई नदी टेढ़ी मेढ़ी करके बहती है, जिगजैग करके बहती है। अब ये कहाँ कहाँ से बहती है, सरप्राइज करने वाली चीजें आ रही हैं आपके सामने। थ्रू वुड्स, अब ये जंगल से होती हुई गुजरती है, ये नदी जंगल से होती गुजर, होती हुई गुजरती है। And dale the sacred river run, और ये, ये नदी एल्फ नदी जो है डेल से यानी कि घाटियों से, घाटियों से होकर भी गुजरती है। इसके बाद देन यहां पर लगा हुआ है, देन इसके बाद reach the caverns measureless to man. अब ये जा यहां से निकलकर यानी कि जंगलों से निकलकर, जंगलों से निकलकर या घाटियों से निकलकर ये नदी पहुंच जाती है केव्स में पहुंच जाती है, गुफाओं में पहुंच जाती है। और ये गुफाएं इतनी लंबी और इतनी गहरी हैं कि ये मेजरलेस टू मैन है, यानी कि इंसान के द्वारा इनकी गहराई को, इनकी चौड़ाई को, इनकी लंबाई को, केव्स को नापा नहीं जा सकता। और उसके बाद and sank in tumult to a lifeless ocean, और ये आगे S.T Coleridge कहते हैं, और जाकर उसके बाद इन गुफाओं से निकलकर ये एल्फ नदी जो है ये शोर करती हुई, ट्यूमल्ट का मतलब यहाँ पर है शोर करती हुई जाकर मिल जाती है लाइफलेस ओशियन में। अब लाइफलेस ओशियन का मतलब है एक ऐसा ओशियन जिसको, जो लिमिटलेस है, जिसकी सीमाओं को नापा नहीं जा सकता, जिसकी गहराई को भी नापा नहीं जा सकता, जहाँ पर सूरज की रोशनी भी नहीं मिलती, ये एल्फ नदी वहाँ पर जाकर मिल जाती है। And mid the tumult Kubla Khan heard from far. अब इस शोर शराबे के बीच, इस कोला कोलाहल के बीच, ट्यूमल्ट का मतलब है कोलाहल, शोर शराबे के बीच, है ना, Kubla Khan को एक आवाज सुनाई देती है। बहुत दूर से ऐसा लग रहा है कि वो आवाज सुनाई दे रही है, और वो आवाज किसकी है? एंसेस्ट्रल वॉइसेस प्रोफेसाइंग वार। अब उसके ऐसा लगता है कि Kubla Khan के जो पूर्वज हैं, जो उनके पितृक हैं, पूर्वज हैं, जो इनके एंसेस्टर रहे थे, उनकी वो आवाज है जो एक वार की भविष्यवाणी कर रहे हैं, एक वार की, एक युद्ध की भविष्यवाणी कर रहे हैं। The shadow of the dome of pleasure floated midway on the waves. अब देखो, शैडो का मतलब होता है भाई परछाई, और किस चीज की परछाई? Dome, the dome of pleasure मतलब कि जो गुम्बददार इमारत इस Kubla Khan ने बनवाई है, जो महल इसने बनवाया है, उसकी परछाई जो पड़ रही है, floated midway on the waves, जो एल्फ नदी की वेव्स हैं, एल्फ नदी की जो धाराएँ हैं, उसकी जो वेव्स हैं, उन पर इसकी परछाई पड़ रही है। Where was heard the mingled measure from the fountain and the caves. अब यहाँ पर इस दृश्य में इन दो लाइनों में S.T Coleridge कहते हैं कि इन इसके बीच में वेयर वाज हर्ड, कि यहाँ पर सुना जा सकता है। मिक्स्ड का मतलब, ये मिंगल्ड का मतलब होता है दोस्तों मिक्स्ड, कि यहाँ पर मिक्स्ड आवाज को सुना जा सकता है। और ये मिक्स्ड आवाज किसकी है? द फाउंटेन की। एक तो इसमें आपको फव्वारों की आवाज सुनने के लिए मिलेगी, और एक वो आवाज है जो केव से, जो गुफाओं से निकलकर आवाज आ रही है। तो इन आवाज, आवाजों को सुना जा सकता है। It was a miracle of rare device, a sunny pleasure dome with caves of ice. और ऐसा नजारा आपको कभी-कभी देखने के लिए मिलता है। रेयर का मतलब है जो दुर्लभ नजारा हो, जो आपको कभी-कभी देखने के लिए मिले, और ऐसा नजारा जो जादुई हो। मिरेकल मतलब जादुई नजारा हो। अब ये जादुई नजारा कैसा है? देखो, एक तरफ तो महल है, एक तरफ तो Kubla Khan का महल है जहाँ पर सन की रोशनी पड़ रही है, यानी कि धूप पड़ रही है, सूरज की किरणें पड़ रही हैं, और दूसरी तरफ कुछ केव्स हैं, कुछ गुफाएँ हैं जिसमें आइस जमी हुई है। जहाँ पर सूरज होता है वहाँ पर आप लोगों को, आप लोगों को आइस देखने के लिए नहीं मिलती, लेकिन ये रेयर डिवाइस है, रेयर नजारा है जहाँ पर आप लोगों को सन की यानी सूरज की रोशनी भी Kubla Khan के महल के ऊपर पड़ती हुई दिखाई दे रही है, और दूसरी तरफ कुछ केव्स हैं जो बर्फ से जमी हुई गुफाएँ हैं। तो ये ऐसा रेयर नजारा आप लोगों को कहीं-कहीं देखने के लिए मिलता है। अब अगला, ये थर्ड स्टेंजा आप लोगों का आ गया है, लास्ट स्टेंजा है ए डैमसिल विद डल्सिमर। डैमसिल का मतलब यहां पर है भाई लोगों कि एक गर्ल, गर्ल, ठीक है, एक लड़की, और डल्सिमर का मतलब है विद म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, उसके पास एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। इन ए विजन वंस आई सा, तो मैं जो क्या देख रहा था, विजन देख रहा था, मैं सपना देख रहा था, उस सपने में मैंने क्या देखा, एक डैमसिल को देखा, एक लड़की को देखा। उस लड़की के हाथ में क्या था, डल्सीमर था। उस लड़की के हाथ में एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट था। It was an Abyssinian maid, ये लड़की जो कौन थी, ये अबेसिनियन मेड थी, एथियोपियन वुमेन है एक। And on her dulcimer she played, अब उसके हाथ में जो डेल्सीमर है यानी कि जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है उसको वो बजाती है, उसको वो बजाती है सिंगिंग ऑफ माउंट एबोरा, और वो गाना गाती है किसके लिए, माउंट एबोरा के लिए गाना गाती है। अब ये माउंट एबोरा क्या है, देखिए माउंट, ये एक्चुअली माउंट एबोरा नहीं है, ये माउंट एमो, एमारा है, ठीक है। ये एक पर्वत का नाम है। इस पर्वत को आप जो जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट है उसमें भी आप पढ़ोगे। तो ये लड़की जो है, जो लड़की है ये गाना गाती है अपने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ, किसके साथ, माउंट एबोरा के लिए। माउंट एबोरा एक पर्वत है, उसके लिए गाना गाती है। और आगे S.T Coleridge कहते हैं, could I revive, could I revive within me her symphony and song. अब मैं, काश मैं उस लड़की के उस गाने को, जब वो अपने सपने से जाग चुके हैं उसके बाद वो कहते हैं कि could I revive, कि काश मैं उस लड़की के गाने को अपने अंदर महसूस कर सकता, उसकी सिम्फनी को, उसके सॉन्ग को मैं सुन सकता, उसको महसूस कर सकता तो कितना अच्छा होता। आगे कहते हैं such a deep delight it would win me, और वो गाना मुझे क्या देता, एक डीप डिलाइट देता, बहुत ही ज्यादा आनंद देता, देता, इट वुड विन मी, और मुझे वो जीत लेता, यानी कि मेरे दुख दर्द उस गाने को सुनने के बाद दूर हो जाते और मुझे एक प्लेजर मिलती, मुझे एक खुशी मिलती। That with music loud and long, और उस गाने में क्या था, उस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट डल्सीमर की वजह से क्या आता, म्यूजिक आता लाउड, बहुत तेज तेज, और उसका गाना भी मुझे सुनाई देता। I would build that dome in air. अब उस गाने को सुनने के बाद S.T Coleridge क्या कहते हैं कि अगर मैं उस लड़की के गाने को, उस लड़की के म्यूजिक को रिवाइव कर पाता, सुन पाता, तो I would build, तो मैं बना देता। I would build का मतलब है मैं बना देता दैट डोम इन एयर, जो Kubla Khan ने अपने सैनिकों को डोम बनाने का यानी कि गुंबददार महल बनाने का आदेश दिया था, तो मैं उसे हवा में ही बना देता। ठीक है, एक इमेजरी है यहाँ पर कि मैं उसे हवा में ही बना देता, और वो ऐसा ही होता।
दैट सनी डोम, जिसके ऊपर सूरज की रोशनी पड़ती, दोज केव्स ऑफ आइस, और वहां पर क्या होती, वहां पर आपको गुफाएं भी देखने के लिए मिलती जिसके अंदर हमें बर्फ देखने के लिए मिलता है। तो ऐसी चीजें मैं हवा में ही बना देता यदि मैं उस लड़की के गाने को रिवाइव कर पाता, सुन पाता, महसूस कर पाता। And all who heard should see them them there, और जो भी कोई उस लड़की के गाने को सुनता, और जो भी कोई उस लड़की के गाने को सुनता वो देखने में सक्षम होता, वो देखने में एबल होता उस सारी चीजों को जो डोम में हवा में बनाता, जो महल में हवा में बनाता, वो सभी लोग जो उस लड़की के गाने को सुनते वो उसे देखने में सक्षम होते। एंड ऑल शुड क्राई, और वहां पर कुछ लोग उपस्थित होते, वो कहते ऑल, वो रोते हुए कहते बिवेयर बिवेयर, वो कहते कि भाई सावधान रहो, सावधान रहो। He is flashing eyes, he is floating hair. और वो सावधान किस चीज से करते कि एक लड़का है, उसकी फ्लैशिंग यानी कि चमकते हुई आंखों से और उसके बहते हुए बाल यानी कि लहराते हुए बाल जो हैं उनसे सावधान करने के लिए कहते। ठीक है, अब आगे कुछ लाइन और हैं। Weave the circle round him thrice. अब वो कहते हैं, S.T Coleridge कहते हैं कि एक लड़का, तुम्हें क्या करना है, उस ऑडियंस से कहते हैं, रीडर्स से कहते हैं कि तुम्हें उसके we weave the circle round him thrice, उस लड़के की उस क्या करना है कि तीन बार उस लड़के के पास से घूमना है। मान लो ये लड़का यहां पर है, एक तीन बार उसको राउंड सर्कल करना है, ठीक है, तीन बार। And close your eyes with holy dread, और तुम्हें अपनी आंखों को जब ये राउंड लगाने हैं तो अपनी आंखों को डर की वजह से क्या कर लेना है, बंद कर लेना है। अपनी आंखों को डर की वजह से बंद कर लेना है। और उसका रीजन अगली दो लाइनों में जो S.T Coleridge है वो बताएंगे हमें, क्योंकि for he on honey dew hath feed. अब वो कहते हैं उस इंसान के लिए जिस इंसान के आप राउंड राउंड चक्कर लगाओगे, ये इंसान कौन है, जो S.T Coleridge है, S.T Coleridge ने सपने में देखा है उसके बारे में ये बताते हैं। ठीक है, वो कहते हैं कि ये इंसान जो है ये भगवानों के साथ, भगवानों के साथ बैठकर खाना खा के आया है। And drunk the milk milk of paradise, और ये स्वर्ग का इसने दूध भी पिया है। मतलब स्वर्ग में जो रहते हैं देवता लोग रहते हैं, तो ये देवताओं के साथ भोजन ग्रहण करके आया है, खाना पीना ग्रहण करके आया है। अब S.T Coleridge ने हमें इस ही के बारे में नहीं बताया ये ही कौन है, क्योंकि वो एक सपना देख रहे थे और उन्होंने इसके बारे में इसलिए नहीं बताया क्योंकि उन्हें उनके सपने से किसी ने जगा दिया है, उनका सपना टूट गया है, तो ये बात अधूरी रह गई। तो S.T Coleridge की ये पोयम इनकम्प्लीट है, लेकिन बहुत जबरदस्त पोयम है, इससे आपके क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई होप आपको ये पोयम समझ में आई है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।